दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ mahtari vandana yojana स्वघोषणा sapat patra से रिलेटेड। एक चीज़ आप सभी लोगों को ध्यान देना है इस फॉर्म को भरते समय, यहाँ पे देख सकते हैं तीन नंबर पे एक चीज़ लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको अपने पति का कार्य लिखना है, व्यवसाय क्या काम करते हैं वो लिखना है और उसके बाद वार्षिक आय लिखना है। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, बहुत सारे लोग एक हज़ार दो हज़ार रुपये यहाँ पे डालेंगे, बहुत सारे लोग दस हज़ार पंद्रह हज़ार डालेंगे। तो ऐसा आप सभी लोगों को यहाँ पे नहीं करना है। सबसे पहले आप सभी लोगों को अपने पति का कौन सा काम करता है या कौन सा व्यवसाय करता है वो यहाँ पे डालना है। तो इस तीन नंबर वाले ऑप्शन पे आप सभी लोगों को एक चीज़ ध्यान देना है, आपके जो पति है वो कौन सा व्यवसाय करते हैं, कौन सा काम करते हैं, वो यहाँ पे आपको डालना है। ठीक है, जैसे या कंपनी में काम करते हैं या मजदूर है या किसान है, वो यहाँ पे आपको डालना है। और आपकी वार्षिक आय यहाँ पे कितनी है वो डालना है। बहुत सारे लोग यहाँ पे गलती करते हैं, बहुत कम कम अमाउंट यहाँ पे डाल देते हैं। तो मैं आप सभी लोगों को ओरिजिनल अमाउंट बताने वाला हूँ कि आपको कितना डालना है, जिससे कि आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट ना हो और पात्र हो जाए, अपात्र ना हो। तो यहाँ पे आप सभी लोगों को मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, आपको उतना ही नहीं डालना है, आपको अपने हिसाब से डालना है। तो मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, पैंसठ हज़ार पैंसठ हज़ार से पचहत्तर हज़ार के बीच आपको डालना है। ठीक है, पैंसठ हज़ार से पचहत्तर हज़ार के बीच में आपको अमाउंट डालना है। अस्सी हज़ार से नीचे तक आप कोई भी अमाउंट डाल सकते हैं, यहाँ पे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अपने हिसाब से आप लोग अपना अमाउंट डाल लेना। मैंने यहाँ पे दो अमाउंट डाला है, लेकिन आपको एक ही अमाउंट यहाँ पे डालना है। मैं खाली आप सभी लोगों को एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे फॉर्म को भर के बता रहा हूँ। तो यहाँ पे ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे लोग यहाँ पे गलती कर रहे हैं। आपका जो पति है वो क्या काम करता है वो यहाँ पे आपको डालना है, और वार्षिक आय कितनी है परिवार की वो यहाँ पे आपको अच्छे से डालना है। तो ये तो था sapat patra, जो मैंने पहले भी इसके ऊपर वीडियो बना रखा है। mahtari vandana yojana स्वघोषणा sapat patra के ऊपर पहले से मैंने वीडियो बना रखा है, लेकिन ये चीज़ मैं बताना भूल गया था और बहुत सारे लोग यहाँ पे गलती भी कर रहे थे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि इसी तरह की वीडियोस आप सभी लोगों को समय पे मिलता रहे।